हेलो फ्रेंड्स, तो मैं आज आपको बताने वाला हूं कि आप अपना प्रिंटर का हार्ड रीसेट कैसे कर सकते हैं। जैसे कि कितना लोगों का प्रॉब्लम रहता है कि मैं पेज में लाइनिंग आने लगा तो मैं इसको कैसे सही करूं, तो उसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना। उसके लिए आपको अपना प्रिंटर का हार्ड रीसेट करना पड़ता है, महीना में चाहे पंद्रह दिन पे। सब प्रिंटर का सब तरह का रूल होता है। आप देख सकते हैं मेरा पेज पे लाइनिंग लाइनिंग आया हुआ है, इंक छोड़ छोड़ के हम मेरा पेज प्रिंट किया है। जब हम अपना प्रिंट मारे तो कितना लोग टेंशन में पड़ जाता है कि मैं प्रिंटर तो ख़राब नहीं हो गया, दुकान में लेने तो नहीं जाना पड़ेगा। तो आपको कहीं नहीं लेके जाना, आप घर बैठे ही आप अपना प्रिंटर को सही कर सकते हैं। सिर्फ वो दो मिनट का आपको काम है। आपको एक बार हार्ड रीसेट कर देंगे तो आपका प्रिंटर बिल्कुल पहले के जैसा प्रिंट निकालने लगेगा। तो सबसे पहले आप देख लीजिए मेरा Epson L3211 printer है। आपका जो प्रिंटर होगा उसमें वैसे ही प्रोसेस होगा जैसे इसमें प्रोसेस है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ से आपका इंक का डिब्बा दिखेगा, आप इसको ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद आपको चार गो ये देख रहे हैं बटन टाइप का कुछ इस तरह का रहेगा, आप इसको खोल ओपन कर लीजिएगा। सबको बारा बारी आराम से ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद आप यहाँ से पावर बटन से अपना प्रिंटर ऑन कर लीजिएगा। सबसे पहले प्रिंटर ऑन कर लेंगे, उसके बाद आप देख सकते हैं दो तीन बटन आपको दिया हुआ है। तो मैं इस तीनों बटन का जानकारी आपको पहला वीडियो में अपना दिया हुआ हूँ। उस अगर आपको नहीं सब पता चलता है कि कौन बटन से क्या प्रोसेस है तो वो मेरा पहला वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए आप ये दोनों बटन को छोड़ दीजिएगा। आप देख सकते हैं इसको इसको एक तरह से स्टॉप का बटन भी कहते हैं। तो इसको क्या चीज करना है, इसको हमको पाँच सेकंड तक प्रेस करके रखना है। चलिए पाँच सेकंड तक प्रेस करके रखते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो आप देख सकते हैं हमारा प्रिंटर कुछ इस प्रकार का आवाज़ करेगा। तो इस तरह का आवाज़ करेगा, आपका पाँच मिनट तक समय लगेगा। इस तरह से रह रह के आपका आवाज़ करेगा। पाँच मिनट के बाद आपका प्रिंटर हार्ड रीसेट हो जाएगा। तो प्रिंटर हार्ड रीसेट हो गया, पाँच मिनट में प्रिंटर का पूरा हो गया। तो चलिए मैं आप आपको अपना आधार कार्ड का फोटोकॉपी करके दिखाता हूँ कि अब देखिए मेरा फोटोकॉपी कितना क्लियर निकलेगा। सबसे पहले आप अपना आधार कार्ड रख दीजिएगा और उसके बाद तो मैं बताया हूँ कि किस तरह किस से प्रिंट होता है। तो इससे ब्लैक एंड वाइट, इससे कलर निकलता है। तो चलिए ब्लैक एंड वाइट निकाल के आपको दिखाता हूँ। एक बार प्रेस कर दीजिएगा अपने ब्लैक एंड वाइट बटन पे, तो आपका प्रिंटर वहाँ से पेज जाएगा और यहाँ से निकलेगा। जैसे कि मैं पहले वीडियो में आपको बता चुका हूँ फोटोकॉपी का ए टू जेड प्रोसेस। तो आप देख सकते हैं मेरा प्रिंटर प्रिंट कितना अच्छा किया, साफा किया, एक भी लाइनिंग लाइनिंग मेरा फोटोकॉपी में नहीं आया। तो आशा करता हूँ आप सभी लोग वीडियो को अच्छा तरह से समझ गए होंगे। अब वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन को बटन को दबाना नहीं भूलिएगा, क्योंकि मैं कोई भी नया वीडियो लाऊं तो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। धन्यवाद।